नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Crazy GkTrick के ऑनलाइन यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं दिनेश साहू और आज हम एक ज्योग्राफी के महत्वपूर्ण टॉपिक को डिस्कस करेंगे। इस टॉपिक से हमें अक्सर सभी एग्जाम्स में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। टॉपिक का नाम है भारत के प्रमुख बंदरगाह या फिर जितने भी इंपॉर्टेंट पोर्ट्स हैं भारत के, उनको आज हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो लेक्चर काफी महत्वपूर्ण होने वाला है, वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिए। सबसे पहले जितने भी प्रमुख बंदरगाह हैं उन सभी को हम डिस्कस करेंगे। लगभग तेरह बड़े लगभग तेरह बड़े बंदरगाह हमें भारत में देखने को मिलते हैं, तो इन सभी तेरह पोर्ट को या फिर बंदरगाह को हम डिस्कस करेंगे। लास्ट में जहां से भी एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं पीवाईक्यूज, उनको भी हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो वीडियो लेक्चर को आप अंत तक जरूर देखिए, काफी महत्वपूर्ण लेक्चर होने वाला है। ठीक है, चलिए टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा अपडेट देना चाहूंगा। यदि आप हमारे साथ जुड़कर के किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, मुझसे ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं, तो हमारी आप रूट एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको डिफरेंट फाउंडेशन कोर्सेज मिल जाते हैं, डिफरेंट इंडिविजुअल बैच मिल जाते हैं, तो आप वहां से आप उन बैचों को अवेल अवेल कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई को अच्छा कर सकते हैं। ठीक है, यदि आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं, Indian Geography हो, वर्ल्ड ज्योग्राफी हो, तो यहाँ पर आपको मेरे लाइव और रिकॉर्डेड कोर्सेज मिल जाते हैं, तो वहां से आप इन कोर्सेज को अवेल कर सकते हैं। डिफरेंट फाउंडेशन कोर्सेज हैं जैसे कि economy, polity, history, science, reasoning, ठीक है, जो कि हमारी अलग अलग एक्सपर्ट फैकल्टी के द्वारा पढ़ाए जाते हैं, तो इन कोर्सेज को भी आप देख सकते हैं हमारी एप्लीकेशन में विजिट करके। इसके अलावा हमारी एक और एप्लीकेशन है Crazy GkTrick की एप्लीकेशन, इसको भी डाउनलोड कर, कर लीजिए। जो भी हमारे लगातार वीडियोस आते हैं उनकी जो पीडीएफ है, खासतौर पर करंट अफेयर वगैरह की, तो आपको इसी एप्लीकेशन से मिलती है। साथ ही साथ बहुत सारे कोर्सेज भी आपको यहाँ पर मिल जाते हैं रिकॉर्डेड, तो इनको भी आप अवेल कर सकते हैं। किसी भी कोर्स को अवेल कर, करते हैं तो किस अवेल करने के लिए डीएससीजीटी कूपन कोड को आप अप्लाई कर सकते हैं। चलिए, तो ये हमारा भारत का मैप है। ठीक है, आप जानते ही होंगे जो हमारी भारत हमारा भारत है, तो गुजरात से लेकर के यहां पर आप देखेंगे पश्चिम बंगाल तक, ठीक है, ये हमारी कोस्ट लाइन है। ठीक है, तटरेखा है। तटरेखा मतलब यहां पर आपको पता है ये वाला जो रीजन है अरब सागर का रीजन है, यहां पर आप देखेंगे बंगाल की खाड़ी है, और नीचे आप देखेंगे तो हिंद महासागर, मतलब ये वाला जो प्रायद्वीपीय भारत है ये समुद्र से घिरा हुआ है। ठीक है, और इसको ही हम बोलते हैं कोस्ट लाइन या फिर तटरेखा। बाकी ऊपर का आप देखेंगे तो ये अन्य देशों से घिरा है, ये हमारी स्थलीय सीमा है। ठीक है, तो अब यहाँ पर समुद्र है, तो समुद्र में जो बड़ी बड़ी शिप होती हैं जिनसे आयात निर्यात होता है माल का, गुड्स का, ठीक है, तो उनके रुकने का एक स्थान होता है हर जगह पर। ठीक है, तो उनको ही हम बोलते हैं पोर्ट या फिर बंदरगाह। तो ऐसे ही हमारे भारत में लगभग तेरह बड़े, ठीक है, और दो सौ से ज्यादा, दो सौ प्लस छोटे बंदरगाह देखने को मिलते हैं। तो पहला क्वेश्चन तो एग्जाम में यहां से ही बन जाता है कि भारत में कितने पोर्ट हैं।
तो भारत में लगभग तेरह बड़े और 200 छोटे बंदरगाह हैं, ठीक है। अभी हम इन तेरह बंदरगाह को डिस्कस करेंगे। 200 तो हमें डिस्कस करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आएंगे, लेकिन ये तेरह जो बड़े मेन पोर्ट हैं इनको हमें डिस्कस करना जरूरी है, किसकी क्या विशेषता है, कौन सा किस राज्य में है, इन सभी को पढ़ना आवश्यक है, ठीक है। यदि हम बा, बात करें इन बड़े बंदरगाहों की, तो इनका जो रख रखाव मेंटेनेंस का कार्य है ये केंद्र सरकार करती है। पोर्ट ट्रस्ट ऑफ इंडिया जो है ये इसका रख रखाव करता है, आपका याद, आपको याद रखना है। जबकि जो ये छोटे और मध्यम श्रेणी के जो पोर्ट होते हैं इनका जो रख रखाव है वो राज्य सरकार करती है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, ये भी थोड़ा सा आपको याद रखना है, ठीक है। तो चलिए एक एक करके जो ये पोर्ट है इनको हम डिस्कस करते हैं। इससे पहले एक और फैक्ट आपको थोड़ा सा दिमाग में रखना है कि आप देखेंगे यदि भारत की तटरेखा, ये हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ है, ठीक है, कि ज्यादा अच्छे जो बंदरगाह हैं आपको इस कोस्ट में देखने को मिलेंगे। क्यों? उसका रीजन है, आपको पता है यहां पर वेस्टर्न घाट, पश्चिमी घाट पर्वत है, ठीक है, और यहां पर पूर्वी घाट पर्वत है, ठीक है। भारत की जो ज्यादातर बड़ी नदियां हैं वो आपको कहां देखने को मिलेंगी? पूर्व की ओर इस प्रकार से बहती हुई दिखाई देती हैं, जो कि ज्यादातर डेल्टा बनाती हैं, ठीक है। और यहां पर जो पश्चिम की ओर नदियां बहती हैं जो अरब सागर में गिरती हैं, ये क्या बनाती हैं? एस्चुरी बनाती हैं। तो ये हम पढ़ करके आए हैं, प्रीवियस कई बार मैंने लेक्चर में पढ़ाया है कि जो नदियां एस्चुरी बनाती हैं तो अपने मुहाने पर जो अवसाद वो बहा करके लाती हैं, तो वो डायरेक्ट क्या करती हैं, समुद्र में ही डिपॉजिट करती हैं, है ना। उनका जो वेग होता है अपने मुहाने पर वो कम नहीं होता है और सारे अवसादों को समुद्र में ही डिपॉजिट करती हैं। जबकि जो यहाँ पर डेल्टा बनाने वाली नदियां हैं ये अपने मुहाने पर ही बड़े क्षेत्र में जो अपने साथ अवसाद लाती हैं उनको डिपॉजिट करना शुरू कर देती हैं, जिसके कारण ज्यादा गहराई आपको कहां देखने को मिलेगी, इस वाले कोस्ट में, और कम गहराई आपको यहां पर देखने को मिलेगी। तो प्राकृतिक तौर पर जो अच्छे बंदरगाह हैं आपको अरब सागर में देखने को मिलेंगे। इसके लिए आपको पता होना चाहिए एस्चुरी क्या होता है, डेल्टा क्या होता है। यदि ये आपको पता है तो आपको पता होना चाहिए कि अच्छे बंदरगाह क्यों आपको इस कोस्ट में देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो नॉर्मली इस रीजन में आपको अच्छे बंदरगाह देखने को मिलेंगे प्राकृतिक तौर पर, क्योंकि यहाँ पर नदियां एस्चुरी बनाती हैं, कम ट्रेवल करती हैं, डायरेक्ट पश्चिमी घाट से निकलती हैं और अरब सागर में गिर जाती हैं, ठीक है। तो चलिए हम एक एक करके जितने भी ये महत्वपूर्ण पोर्ट हैं इनको डिस्कस करते हैं, ठीक है। सबसे पहले यदि हम बात करें तो यहां पर आप देखिए ये गुजरात राज्य है, ठीक है, ये गुजरात राज्य है और गुजरात राज्य में यहां पर आपको एक बंदरगाह देखने को मिलता है जिसको हम बोलते हैं कांडला पोर्ट। क्या बोलते हैं? कांडला पोर्ट इसको हम बोलते हैं, ठीक है। कांडला बंदरगाह या फिर कांडला पोर्ट इसको हम बोलते हैं। इसको एक अन्य नाम से भी जानते हैं, दीनदयाल, दीनदयाल उपाध्याय पोर्ट या फिर दीनदयाल पोर्ट के नाम से भी जानते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन तो यहां से ही बन जाएगा कि इनमें से किस बंदरगाह का नाम दीनदयाल उपाध्याय बंदरगाह है। तो कांडला पोर्ट जो कि गुजरात में है, इसको हम दीनदयाल पोर्ट के नाम से जानते हैं, आपको याद रखना है, ठीक है। अब ये कहां पर स्थित है, तो यहां पर यदि आप ये वाला क्षेत्र देखेंगे इसका, ठीक है, ये वाला जो क्षेत्र है, ठीक है, ये आप यहां पर देखिए, ये, ठीक है, ये तो यहाँ पर आपको ये जलीय निकाय दिखेगा छोटा सा, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं कच्छ की खाड़ी, ठीक है, कच्छ की खाड़ी, ठीक है। यहाँ पर ये वाला जो क्षेत्र है इसको हम खंबात की खाड़ी बोलते हैं, ये पूरा अरब सागर है, ठीक है। तो कच्छ की खाड़ी में स्थित है। तो कई बार बच्चे यहाँ पर ही गलत एग्जाम में क्वेश्चन कर देते हैं, जब एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि कांडला पोर्ट कहाँ स्थित है, कच्छ की खाड़ी, खंबात की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी, तो यदि उन्होंने थोड़ा सा ध्यान से नहीं पढ़ा तो गलत हो जाता है। तो कच्छ की खाड़ी में ये स्थित है, आपको याद रखना है। यहाँ पर ये आ, देखने को मिलती है, इसकी लोकेशन आपको याद रखना है। अगला महत्वपूर्ण पॉइंट क्या है, तो ये एक ज्वारीय पोर्ट है। कैसा? ज्वारीय बंदरगाह है या फिर एक ज्वारीय पोर्ट है। अब ये ज्वारीय पोर्ट क्या होता है, तो आपने सुना पढ़ा ही होगा ज्योग्राफी के अंतर्गत, जब आपने समुद्र विज्ञान पढ़ा होगा, ज्वार भाटा क्या होता है ना, तो समुद्र के तल का ऊपर उड़ जाना और फिर वापस से नीचे चला जा, नीचे चले जाना उसके तल का, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं ज्वार और भाटा, ठीक है। अभी हमें डिटेल में नहीं जाना है। तो ये ज्वार भाटा, तो ये जो ज्वार भाटा आते हैं तो जो बड़ी बड़ी शिप्स होती हैं, ठीक है, तो ये ज्वार भाटा बंदरगाह तक शिप को लाने में और ले जाने में मदद करते हैं, तो इस कारण से इसको हम ज्वारी बंदरगाह या फिर ज्वारी पोर्ट कहते हैं, ठीक है। ये बात भी आपको याद रखना। एक ये प्राकृतिक बंदरगाह है, आपको याद रखना है ना, नेचुरल पोर्ट है, प्राकृतिक बंदरगाह है, ये पॉइंट आपको याद रखना है। इसके अलावा एक पॉइंट और आपको याद रखना है, आप जानते ही होंगे इससे पहले, ठीक है, मतलब हमारा देश 1947 में आजाद हुआ है ना, उससे पहले यहां पर आपको पता है बगल में हमारा पड़ोसी देश पाकिस्तान है और यहां पर ही आपको कराची शहर देखने को मिलता है। कौन सा शहर? कराची शहर देखने को मिलता है पाकिस्तान में। यहाँ पर आपको जानते होंगे ना, जो सिंधु नदी है डेल्टा बनाती है, है ना, तो कराची के पास ही बनाती है, तो यहाँ पर कराची शहर आपको देखने को मिलता है। तो आजादी से पूर्व जो पूरा ये हमारा ये वाला पार्ट है भारत का, तो यहाँ पर आयात निर्यात के दृष्टिकोण से सबसे जो महत्वपूर्ण पोर्ट था वो उत्तर भारत के लिए कराची पोर्ट था, ठीक है। लेकिन आजादी के बाद क्या हुआ, पाकिस्तान एक नया देश बन गया, ठीक है, तो उसके साथ ही कराची पोर्ट भी पाकिस्तान में चला गया। तो हमें एक जरूरत महसूस हो रही थी इस क्षेत्र के हिसाब से, क्योंकि इस क्षेत्र में आप देखेंगे तो इंडस्ट्री जो है काफी ज्यादा है, पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, दिल्ली हो गया, राजस्थान हो गया, गुजरात हो गया, तो इंडस्ट्री काफी यहाँ पर विकसित है, ठीक है। तो उस दृष्टिकोण से यहाँ पर एक पोर्ट का होना आवश्यक था और हमने आजादी के बाद यहाँ पर एक कांडला पोर्ट को डेवलप किया, ठीक है। तो ये बात भी आपको याद रखना है। इससे पहले इसके स्थान पर कराची पोर्ट का ज्यादा महत्व था, लेकिन आजादी के बाद हमें जरूरत महसूस हुई कि हम एक पोर्ट डेवलप करें और हमने यहाँ पर कांडला पोर्ट को विकसित किया, आपको याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा जो कांडला पोर्ट है, एक बात और आपको याद रखना है, मुक्त व्यापार, मुक्त व्यापार बंदरगाह ठीक है, भारत का पहला मुक्त व्यापार बंदरगाह था। मुक्त व्यापार क्षेत्र क्या होता है, मुक्त व्यापार बंदरगाह क्या होता है, इसको भी जरा समझ लीजिए कि ऐसे जो क्षेत्र होते हैं मुक्त व्यापार क्षेत्र, मुक्त व्यापार बंदरगाह, मतलब गवर्नमेंट इसमें काफी ज्यादा रियायतें देती हैं टैक्सेशन में, कर वगैरह में, ठीक है, ताकि आसानी से अन्य देशों के साथ आयात निर्यात हो सके, ठीक है, कम टैक्सेशन के साथ या फिर ना के बराबर टैक्सेशन के साथ। तो ये भी याद रखना कि पहला मुक्त व्यापार वाला जो बंदरगाह है वो भी कौन सा है, कांडला पोर्ट है। और खासतौर पर ये वाला जो क्षेत्र है पूरा हमारा हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, ठीक है, दिल्ली, तो इस क्षेत्र के लिए इसका, इसको डेवलप किया गया है। जब भी बड़े बड़े शिप से माल आता है, जाता है, आयात होता है, निर्यात होता है, फिर ट्रेन के माध्यम से जो मालगाड़ी होती है और ट्रकों के माध्यम से पूरे इस प्रकार से यहाँ पर पूरे देश में सप्लाई की जाती है, ठीक है। तो जितने भी पॉइंट मैंने इस पहले बंदरगाह के अंतर्गत बताए हैं, चाहे वो इसके नाम की बात हो, कच्छ की खाड़ी में स्थित है, ज्वारी बंदरगाह है, ठीक है, प्राकृतिक बंदरगाह है, मुक्त व्यापार क्षेत्र वाला बंदरगाह या फिर या फिर भारत का पहला ऐसा बंदरगाह है जो कोई मुक्त व्यापार बंदरगाह है, ठीक है। तो ये सभी पॉइंट आपको नोट डाउन करने हैं, महत्वपूर्ण है, ठीक है। चलिए अगले पोर्ट को हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। इसको मैं रफ कर रहा हूं, I think आपने नोट डाउन चीजें कर ली होंगी, ठीक है। क्या नाम है इसका, यहां पर मैं लिख दे रहा हूं कांडला, ठीक है, कांडला बंदरगाह। चलिए गुजरात में है, ठीक है। चलिए अगला, अगला यहां पर आपको महाराष्ट्र राज्य दिख रहा है। महाराष्ट्र में यहां पर आपको पता है मुंबई है, क्या है, मुंबई, जो कि हमारी आर्थिक राजधानी कही जाती है, ठीक है। तो मुंबई में ही मुंबई पोर्ट हमें देखने को मिलता है। इसका नाम क्या है, मुंबई बंदरगाह ही है, मुंबई पोर्ट ही है, आपको याद रखना है, ठीक है। अब ये भारत का एक प्रकार से देखा जाए तो व्यस्ततम पोर्ट है, काफी जो शिप्स होती हैं, है ना, उनका ट्रैफिक काफी ज्यादा हमें देखने को मिलता है, ठीक है। और भारत का सबसे बड़ा पोर्ट भी है, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह भी है, ठीक है। और यहाँ पर ट्रैफिक वगैरह भी जहाजों का काफी होता है, तो ये एक व्यस्त पोर्ट भी है, भारत का काफी व्यस्त पोर्ट भी ये माना जाता है, ठीक है। अब चूंकि ये मुंबई पोर्ट है, आर्थिक राजधानी कही जाती है, तो इसमें व्यस्तता के कारण इसके लोड को कम करने के लिए, जैसा कि मैंने अभी बताया कि काफी ज्यादा ट्रैफिक होता है यहाँ पर, तो इसके लोड को कम करने के लिए यहाँ पर ही एक और बंदरगाह को डेवलप किया गया, जिसको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, न्हावा शेवा पोर्ट। क्या बोलते हैं, न्हावा शेवा पोर्ट, ठीक है। मुंबई बंदरगाह के लोड को कम करने के लिए, है ना, चूंकि मैंने बताया काफी व्यस्त ये बंदरगाह है, तो इसके ही ट्रैफिक के लोड को कम करने के लिए एक नया बंदरगाह बनाया गया मुंबई में ही, है ना। नवी मुंबई पोर्ट के नाम से भी न्हावा शेवा को हम, न्हावा शेवा को हम जानते हैं, ठीक है। तो एक कृत्रिम पोर्ट है, आपको याद रखना है, ठीक है। कैसा पोर्ट है, कृत्रिम, कृत्रिम बंदरगाह है, मानव के द्वारा निर्मित बंदरगाह है, आपको याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा इसकी विशेषता क्या है न्हावा शेवा की, कि सबसे बड़ा कंटेनर वाला पोर्ट है, है ना। कंटेनर क्षमता, container handling, container sorry container handling ठीक है, भारत का सबसे बड़ा कंटेनर हैंडलिंग वाला जो पोर्ट है वो न्हावा शेवा है। आप जानते ही होंगे जो बड़ी बड़ी शिप के थ्रू गुड्स का आयात निर्यात होता है तो वो जो सामान रखा जाता है वो बड़े बड़े कंटेनर में ही रखा जाता है, ठीक है। तो सबसे बड़ी कंटेनर क्षमता वाला जो पोर्ट है वो न्हावा शेवा ही है, आपको याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा इसका नाम क्या है, तो जवाहरलाल नेहरू पोर्ट के नाम से भी इसको हम जानते हैं, जवाहर लाल नेहरू पोर्ट के नाम से भी हम जानते हैं न्हावा शेवा को। तो ये बात भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो मुंबई के बारे में याद रखना, सबसे बड़ा पोर्ट है भैया, सबसे व्यस्त पोर्ट भी माना जाता है मुंबई, ठीक है। सालसेट द्वीप पर मुंबई स्थित है, आप जानते ही होंगे। इसी के लोड करने, इसी के लोड को कम करने के लिए एक न्हावा शोभा, न्हावा शेवा पोर्ट को भी डेवलप किया गया। ये एक कृत्रिम बंदरगाह है ना, इस मुंबई के लोड को कम करने के लिए बनाया गया था। ऐसा क्वेश्चन भी एग्जाम में आता है। जवाहरलाल नेहरू पोर्ट के नाम से भी इसको हम जानते हैं। सबसे बड़ा कंटेनर हैंडलिंग पोर्ट भी यही माना जाता है, ठीक है। तो ये जितने भी पॉइंट मैं बताते जा रहा हूं एक्स्ट्रा आप नोट डाउन करते जाइए, महत्वपूर्ण है यहाँ से क्योंकि क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है। तो ये महाराष्ट्र मुंबई में दो पोर्ट महत्वपूर्ण पोर्ट आपको याद रखने हैं, ठीक है। एक बार मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है। <clears throat> चलिए एक एक डिटेल जो मैं आपको बता रहा हूं सारी आपको नोट डाउन करनी है। सबसे पहले हमने यहां पर देखा मुंबई, ठीक है, और फिर यहां पर न्हावा शेवा, ठीक है, जिसको हम जवाहरलाल नेहरू पोर्ट के नाम से भी जानते हैं। दोनों ही कहां पर है, महाराष्ट्र में है, ठीक है। फिर यहाँ पर भारत का एक सबसे छोटा सा राज्य दिखाई दे रहा है जिसको हम बोलते हैं गोवा, ठीक है, गोवा। तो गोवा में एक और पोर्ट है, ठीक है, काफी महत्वपूर्ण है, इसका नाम है मारमा। मारमा गोवा भी बोलते हैं, मारमा गांव भी बोलते हैं, है ना, गांव ऐसा भी लिखते हैं इसको, मारमा गांव ऐसा भी लिखा मिलता है, ठीक है, एक ही बात है। मारमा गांव पोर्ट यहां पर आपको देखने को मिलता है, इसको मैं एक बार मिटा देता हूं, ठीक है। तो मारमा गांव नाम में ही लास्ट में गांव गोवा ऐसा आप रिलेट करके याद कर सकते हैं, कहां पर है, गोवा में देखने को मिलता है। अब इसकी एक विशेषता क्या है मारमा गोवा की, यहां पर मैं लिख रहा हूं, ठीक है, मारमा गांव। इसकी विशेषता जो यहां से क्वेश्चन आता है वो आता है कि ये जुआरी नदी की एस्चुरी पर स्थित है। जुआरी नदी की जो एस्चुरी है, ठीक है, ये चीज हमें अच्छे से पता है कि यहाँ पर जो भी अरबी अरेबियन सी में नदियां गिरती हैं वो एस्चुरी बनाती हैं। क्या बनाती हैं? ज्वार नदमुख एस्चुरी बनाती हैं, ठीक है। तो एस्चुरी का मतलब क्या है, ये नदी गई, ये नदी है मान लीजिए, ठीक है, अपने मुहाने पर आई, ठीक है, इस प्रकार से यहाँ पर ये समुद्र है, ठीक है, समुद्र है, इसका ये एस्चुरी वाला हिस्सा हो गया। तो यहाँ पर ये इसके किनारे जुआरी नदी की एस्चुरी के किनारे ये जो पोर्ट है ये स्थित है, है ना। मतलब जो भी नदियां हैं अपने साथ जो अवसाद ला रही हैं अपने मुहाने पर नहीं डिपॉजिट कर रही हैं, बल्कि समुद्र में ही ले जाकर के डिपॉजिट कर रही हैं। अपने मुहाने पर भी नदी की गति स्लो नहीं हो रही है, काफी वेग के साथ वो समुद्र में जाकर के मिल रही है। कई बार हमने प्रीवियस लेक्चर में डेल्टा एस्चुरी में डिफरेंस को डिस्कस किया है, तो I think आपको पता होगा, ठीक है। तो आपको याद रखना है ज्वारी नदी की एस्चुरी पर ये मारमा जो गांव पोर्ट है ये स्थित है, तो ये बात आपको याद रखना है। गोवा का एक महत्वपूर्ण पोर्ट है, तो ये दोनों पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला पोर्ट आपको यहां पर देखने को मिलता है कर्नाटक के अंतर्गत। क्या नाम है इसका, थोड़ा सा मैं इसको ऊपर कर देता हूं, ठीक है। यहाँ पर हम पहले मंगलोर डिस्कस कर लेते हैं, फिर मैं लिख दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको मैंगलोर पोर्ट देखने को मिलता है। कहां पर? कर्नाटक में आपको मैंगलोर पोर्ट देखने को मिलता है। तो ये भी काफी महत्वपूर्ण पोर्ट है। इसके बारे में बस आपको यही याद रखना है कि एक तो कर्नाटक में स्थित है और कुद्रेमुख, यहाँ पर एक आपको पता है लौह अयस्क की एक खान है जहां से उच्च गुणवत्ता का आयरन ओर निकाला जाता है, ठीक है। तो जो लोहा है यहाँ से जो निर्यात किया जाता है, तो इसी मंगलोर जो पोर्ट है यहाँ से इसको निर्यात किया जाता है ना। कंद्रेमुख, कुद्रेमुख का जो लोहा है उसे मैंगलोर पोर्ट से ही निर्यात किया जाता है। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना कहां पर है, कर्नाटक में स्थित है। अगला इसी के नीचे आपको एक और देखने को मिलेगा केरल में, जिसको हम बोलते हैं कोच्चि, ठीक है। कोच्चि या फिर कोचीन पोर्ट इसको हम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कोच्चि या फिर कोचीन पोर्ट इसको हम बोलते हैं। कहां पर है? केरल के अंतर्गत देखने को मिलता है। अब इसके बारे में जो आपको पॉइंट याद रखना है वो ये याद रखना है कि जो कोचीन पोर्ट है इसके अंतर्गत बेम्बनाद लेक एक मैंने आपको पढ़ाई है, ठीक है, बेम्बनाद लेक या फिर बेम्बनाद झील। आपको पता है केरल में जो खारे पानी की लैगून झील है इनको कयाल कहा जाता है ना, बेम्बनाद हो गई, अष्टमुदी हो गई, ठीक है। तो बेम्बनाद झील के किनारे ही आपको कोच्चि या फिर कोचीन पोर्ट देखने को मिलता है। इस पोर्ट से ज्यादातर आप देखेंगे जो मसाले वगैरह होते हैं, ठीक है, इनका निर्यात किया जाता है, ठीक है। तो ये दो तीन पोर्ट याद रखना, बेम्बनाद झील, इसके अलावा वेलिंगटन द्वीप भी आपको पता है, वेलिंगटन जो द्वीप है वो वेम्बनाद झील के बीचों बीच ही देखने को मिलता है। भारत की सबसे लंबी लेक है वेम्बनाद, तो इसके किनारे ही आपको कोचीन पोर्ट देखने को मिलता है, ठीक है। और मसालों का निर्यात यहाँ से किया जाता है। चलिए एक बार हम फटाक से सारे रिवाइज कर लेते हैं, है ना। ये हमारे जो पश्चिमी तट है, वेस्ट कोस्ट है, उसके हमने सारे डिस्कस कर लिए। एक बार मैं आपको रिवाइज करा देता हूं फटाफट, है ना। सबसे पहली बात यहां पर हमने देखा ये कांडला, कांडला पोर्ट कहाँ? कच्छ की खाड़ी गुजरात में हमें देखने को मिलता है। एक ज्वारीय बंदरगाह है, प्राकृतिक बंदरगाह है, ठीक है, ये हमने डिस्कस किया। यहाँ पर हमने दो डिस्कस किए, एक तो मुंबई हमने डिस्कस किया है ना, मुंबई जो कि महाराष्ट्र में है, और यहाँ पर एक न्हावा शेवा, इसी के लोड को कम करने के लिए न्हावा शेवा पोर्ट, जिसको जवाहरलाल पोर्ट के नाम से जानते हैं, इसको डेवलप किया गया था। फिर हमने मारमा गोवा, मारमा गांव या फिर मार्मा गोवा पोर्ट हमें देखने को मिला, जुआरी नदी की एस्चुरी में देखने को मिला, ठीक है। यहाँ पर हमने न्यू मंगलोर, न्यू मंगलोर पोर्ट या फिर मैंगलोर पोर्ट याद रख लीजिए, कहाँ पर देखने को मिला? कर्नाटक में, जो कुद्रेमुख का लोहा है यहाँ से निर्यात किया जाता है। फिर कोच्चि हमें कहाँ देखने को मिला? केरल में, ठीक है, बेमनाथ लेक के किनारे, ठीक है। तो ये प्रमुख पोर्ट जो पश्चिमी तट के हैं ये आपको याद रखना। अब ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि इनमें से कौन सा पोर्ट पश्चिमी तट का है या फिर पूर्वी तट का है, तो तट के हिसाब से भी आपको पता होने चाहिए, ठीक है। ये जो न्हावा शोभा है ये कृत्रिम बंदरगाह है ना, ये भी थोड़ा सा आप दिमाग में रखिएगा। यहाँ से इस प्रकार के भी क्वेश्चन आ जाते हैं। बाकी ज्यादातर आपको प्राकृतिक पोर्ट ही देखने को मिलेंगे और ज्यादा अच्छे प्राकृतिक तौर पर बंदरगाह यही हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ की नदियां एस्चुरी बनाती हैं, अपने मुहाने पर डेल्टा नहीं बनाती हैं, इस कारण से यहाँ पर गहराई इस कोस्ट में आपको अच्छी देखने को मिलेगी, ठीक है। चलिए अब हम इस साइड आ जाते हैं, पूर्वी तट की ओर आ जाते हैं और यहाँ से पढ़ना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कलकत्ता, कलकत्ता पोर्ट या फिर कोलकाता, है ना। अभी इसको हम कोलकाता के नाम से जानते हैं, तो कोलकाता पोर्ट कलकत्ता पोर्ट एक ही बात है, कुछ भी बोल लीजिए। तो यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा। अब ये एक नदीय पोर्ट है, कौन सा? नदी बंदरगाह है, नदी बंदरगाह है। नदी बंदरगाह का मतलब क्या है आपको पता होगा, यहाँ से गंगा नदी निकलती है इस प्रकार से, ठीक है, और इसकी ही एक वितरिका है, यहाँ पे मैं बनाता हूँ, ये गंगा नदी गई, इसकी एक वितरिका है जिसको हम बोलते हैं हुगली, ठीक है। ये सब पढ़ा रखा है मैंने आपको। वितरिका मतलब एक बड़ी नदी की से एक छोटी नदी अलग हो गई है ना, उसको हम वितरिका बोलते हैं, डिस्ट्रीब्यूटरी बोलते हैं। तो हुगली नदी पर ही आपको कलकत्ता शहर में कलकत्ता बंदरगाह देखने को मिलता है। मतलब ये समुद्र से करीब 100 किलोमीटर से ज्यादा, सौ सवा सौ किलोमीटर अंदर आपको नदी के पास आपको देखने को मिलता है कोलकाता बंदरगाह। हमने पढ़ा भी है यहाँ पर, इसके जल स्तर को बनाना, बनाए रखने के लिए एक फरक्का बैराज भी बनाया गया है, है ना, फरक्का बैराज को भी बनाया गया है कोलकाता में, ताकि गंगा नदी के जल को इस हुगली में छोड़ा जा सके। क्यों? क्योंकि यहाँ पर पोर्ट है, एक बड़ा बंदरगाह इसके किनारे स्थित है, ठीक है। ये सब हम पढ़ करके आए हैं, तो आपका रिवाइज रिवीजन भी हो रहा होगा, ठीक है। तो नदी में चूंकि ये स्थित है इसलिए इसको हम नदी बंदरगाह के नाम से भी जानते हैं, आपको याद रखना है। इसका जो अभी वर्तमान में नाम चेंज किया गया है तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट के नाम से भी इसको हम जानते हैं ना, श्यामा प्रसाद मुखर्जी, श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट के नाम से भी इसको हम जानते हैं, ठीक है। दीनदयाल पोर्ट के नाम से हम कांडला को जानते हैं, है ना, दीन दयाल। श्यामा प्रसाद के नाम से हम कोलकाता को जानते हैं, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू पोर्ट के नाम से हम न्हावा शेवा को जानते हैं। तो जो कुछ अन्य नाम है किसी पोर्ट के तो वो भी आप याद रखिएगा, यहाँ से भी क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। अब इसी के सपोर्ट के लिए एक और बंदरगाह बनाया गया है जिसको हम हल्दिया बोलते हैं, हालांकि ये छोटा बंदरगाह है, ठीक है, इसी को सपोर्ट देने के लिए बनाया गया। तो हल्दिया बंदरगाह भी आपको यहाँ पर ही देखने को मिलेगा, याद रखना है, वेस्ट बंगाल में, ठीक है। तो हल्दिया बंदरगाह भी एक छोटा बंदरगाह है, इसके सपोर्ट के लिए इसको बनाया गया है। बाकी कलकत्ता मेन बंदरगाह है जो कि हुगली नदी पर आपको देखने को मिलता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप कलकत्ता एक मैन याद रख लेना, कोलकाता पोर्ट, ठीक है। चलिए नीचे आ जाएंगे तो ये उड़ीसा राज्य देखने को मिलता है और यहां पर आपको एक पारादीप, पारादीप पोर्ट देखने को मिलता है, पारादीप उड़ीसा, ठीक है। तो ये भी काफी महत्वपूर्ण है, खासतौर पर जापान वगैरह को जो हम लोहा, कच्चा लोहा भेजते तो, तो यहाँ से ही हम उसको निर्यात करते थे, तो ये बात भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो लोहे वगैरह का निर्यात होता है यहाँ से पारादीप उड़ीसा के अंतर्गत हमें देखने को मिलता है। बस इतना याद रख लीजिए, बाकी बहुत ज्यादा कुछ यहाँ पर। हाँ, एक और पॉइंट है कि महानदी जो है, है ना, महानदी के मुहाने पर, महानदी के मुहाने पर ये जो बंदरगाह है, ये जो पोर्ट है हमें देखने को मिलता है, ठीक है। महानदी के मुहाने पर ये पोर्ट हमें देखने को मिलता है, ये पॉइंट आप एक अलग से नोट डाउन करना, ठीक है। नीचे हम आते हैं यहाँ पर तो आपको एक देखने को मिलता है आंध्र प्रदेश में विशाखापट्टनम, विशाखापट्टनम बंदरगाह, विशाखापट्टनम नाम की जगह भी है, है ना, आंध्र प्रदेश में, और पोर्ट भी है यहाँ पर विशाखापट्टनम शहर के अंतर्गत ही। इसकी विशेषता क्या है कि भैया इस भारत का सबसे सुरक्षित, भारत का सबसे सुरक्षित बंदरगाह कहा जाता है। इसके अलावा सबसे गहरा बंदरगाह भी जाना जाता है ना, सबसे गहरा बंदरगाह भी कहा जाता है और सबसे सुरक्षित बंदरगाह भी कहा जाता है। सुरक्षित इसलिए कि ये इसके पीछे डॉल्फिन नोज पहाड़ियां स्थित है ना, तो आने वाले जो तूफान चक्रवात है तो उससे ये इस पोर्ट को सेफ कर लेती हैं, ठीक है। तो सबसे सुरक्षित बंदरगाह भी कहा जाता है विशाखापट्टनम, और गहराई के दृष्टिकोण से भी काफी गहरा है, तो सबसे गहरा बंदरगाह भी क्या है, कौन सा है, विशाखापट्टनम ही है, आपको याद रखना। और कैसा है तो प्राकृतिक बंदरगाह है। इसके पीछे क्या है, डॉल्फिन नोज नाम की पहाड़ियां हैं, इसी कारण से इसको ये इतना सुरक्षित बनाती हैं, तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये हो गए कोलकाता, पारादीप और विशाखापट्टनम, ठीक है। आगे चलते हैं तो आगे तमिलनाडु राज्य, यहाँ पर आपको तीन बंदरगाह याद रखने हैं ना। अभी मैं फिर से आपको रिवाइज करा दूंगा, इसको मैं रफ कर रहा हूं ताकि लिखने के लिए जगह मिल सके, ठीक है। चलिए ठीक है, यहां पे हम आएंगे कहां, तमिलनाडु। तमिलनाडु में हमें देखने को मिलेगा यहां पर सबसे ऊपर, ठीक है, एक देखने को मिलेगा एन्नोर, ठीक है, एन्नोर बंदरगाह। एन्नोर के बाद यहां पर आपको देखने को मिलेगा चेन्नई, ठीक है, चेन्नई। और फिर यहां पर एक और देखने को मिलेगा तूतीकोरिन, तूतीकोरिन। तीन ही, तीनों ही मेन बंदरगाह हैं, तीनों ही बड़े बंदरगाह हैं। उत्तर से दक्षिण की ओर भी याद रख लेना कि चेन्नई, सॉरी एन्नोर, चेन्नई और तूतीकोरिन, ठीक है, ये तीनों ही महत्वपूर्ण है। इसको हम कामराज पोर्ट के नाम से भी जानते हैं, कामराज बंदरगाह। जो एन्नोर पोर्ट है इसको हम, एक स्वतंत्रता सेनानी थे कामराज, उनके नाम पर ही इसका नाम रखा, ठीक है, कामराज पोर्ट। तो एन्नोर को हम कामराज पोर्ट के नाम से भी जानते हैं। और भारत का कंप्यूटराइज्ड पोर्ट है, सबसे आधुनिक या फिर बोल लीजिए कंप्यूटराइज्ड जो पोर्ट है वो कौन सा है। तो भी ऐसा क्वेश्चन आया कि भारत का सबसे कंप्यूटराइज्ड पोर्ट कौन सा है, तो एन्नोर पोर्ट ही है, जिसको हम कामराज पोर्ट के नाम से जानते हैं। तमिलनाडु में सबसे नॉर्थ में आपको यही देखने को मिलेगा। चेन्नई की यदि हम बात करें, चेन्नई पोर्ट की, तो यहां से जो क्वेश्चन आता है वो ये है कि ये कृत्रिम पोर्ट है, ठीक है। एक तो सबसे प्राचीन पोर्ट भी है, है ना, प्राचीनतम पोर्ट भी है और कृत्रिम पोर्ट है, ठीक है, मानव के द्वारा निर्मित पोर्ट है, तो ये बात भी आपको याद रखना है। सबसे पुराना पोर्ट, सबसे प्राचीन पोर्ट भी ये माना जाता है, ठीक है। अगला है तूतीकोरिन, ठीक है। तूतीकोरिन के बारे में एक दो पॉइंट आपको याद रखना है कि एक तो ये कि इसकी गहराई काफी कम है, ठीक है, तो गहराई कम होने के कारण जो बड़े शिप हैं, बड़े जहाज हैं, यहाँ पर नहीं आ पाते, तो तूतीकोरिन की डेप्थ जो है वो कम है, ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पर डेल्टा वगैरह जो नदियां बनाती हैं ना, आप देखेंगे महानदी हो गई, कृष्णा, कावेरी, गोदावरी, तो जब डेल्टा नदियां बनाती हैं तो अपने साथ बहुत सारे अवसादों को मुहाने पर जमा करती हैं, जिसके कारण से कृत्रिम रूप से काफी वहां पर काम करना पड़ता है, ठीक है, क्योंकि गहराई डेप्थ ज्यादा होती नहीं, क्योंकि नदियों ने बहुत सारे अवसादों को वहां पर डिपॉजिट किया हुआ होता है, ठीक है, तो ये बात भी आपको याद रखना है। इसके अलावा इसको हम चिदम्बरम पोर्ट के नाम से भी जानते हैं, तूतीकोरिन को हम चिदम्बरम पोर्ट के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, चिदम्बरम। एन्नोर को कामराज पोर्ट के नाम से और जो तूतीकोरिन है इसको हम चिदम्बरम पोर्ट के नाम से भी जानते हैं। इसके अलावा एक और जो लास्ट पोर्ट है, है ना, इसको मैं रफ कर रहा हूं, अभी सारे आपको रिवाइज कर दूंगा, आप लिखते जाना। पोर्ट ब्लेयर, है ना, पोर्ट ब्लेयर, ठीक है। लेटेस्ट जो बड़े पोर्ट में यदि हम बात करेंगे, नवीनतम जो पोर्ट है 2010 में ही इसकी शुरुआत हुई, काम इसने स्टार्ट किया, तो पोर्ट ब्लेयर अंडमान निकोबार द्वीप समूह में देखने को मिलता है। तो ये तेरह बड़े पोर्ट हमने यहाँ पर डिस्कस किए हैं, यहाँ से ही हमें एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। एक बार फटाक से हम इसका रिवीजन और कर लेते हैं। सबसे पहले कलकत्ता हुगली नदी पर आपको देखने को मिलता है, ठीक है, नदी पोर्ट के नाम से भी इसको हम जानते हैं, श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पर इसका नाम रखा गया है, श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट इसको हम बोलते हैं, आपको याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा बंगाल की खाड़ी से करीब डेढ़ सौ किलोमीटर ये अंदर है, तो याद रखना है नदी के किनारे स्थित है। इसी के सपोर्ट के लिए एक छोटा पोर्ट हल्दिया पोर्ट भी यहाँ पर डेवलप किया गया है, आपको याद रखना है। पारादीप पोर्ट आपको उड़ीसा में देखने को मिलता है। विशाखापट्टनम सबसे सुरक्षित और गहरा बंदरगाह है ना, प्राकृतिक बंदरगाह है, विशाखापट्टनम में देखने को मिलता है। डॉल्फिन नोज पहाड़ियों के कारण सुरक्षित कहा जाता है। यहाँ पर तीन हमने डिस्कस किए, एन्नोर, चेन्नई और तूतीकोरिन। एन्नोर को हम कामराज पोर्ट के नाम पर भी जानते हैं, जो कि स्वतंत्रता सेनानी थे, कंप्यूटराइज्ड पोर्ट है। चेन्नई सबसे प्राचीन बंदरगाह, कृत्रिम बंदरगाह माना जाता है, ठीक है। कृत्रिम में दो खास तौर पर याद रख लेना, एक तो चेन्नई और एक तो न्हावा शेवा, ठीक है। और यहाँ पर हमने कामराज पोर्ट को, सॉरी कामराज बोल रहा हूं मैं, यहाँ पर तूतीकोरिन पोर्ट, इसकी डेप्थ कम है, इसकी गहराई कम है और इसको हम ओ चिदम्बरम पोर्ट के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो ये सारे भी हमने यहाँ पर आपको रिवाइज करा दिए। अब जिस पोर्ट के बारे में भी मैंने अन्य जो डिटेल बताई है, यहाँ से सारी डिटेल से एग्जाम्स में क्वेश्चन आए हुए हैं, तो वीडियो को पॉज करके ध्यान से जितने भी पॉइंट मैंने आपको बताए हैं ध्यान से एक एक पॉइंट नोट डाउन कीजिए, महत्वपूर्ण है, ठीक है। चलिए मैंने कुछ पीवाईक्यूज भी आपके सामने रखे हैं, तो उसको भी हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। देखिए भारत में कुल कितने बंदरगाह हैं, ठीक है, तो बड़े तेरह बड़े हैं, ठीक है, तेरह मैंने आपको डिस्कस करा दी और लगभग दो सौ छोटे, दो सौ से अधिक छोटे बंदरगाह हमें देखने को मिलते हैं। बड़े जो बंदरगाह हैं केंद्र सरकार के द्वारा उनका मेंटेनेंस किया जाता है, बाकी जो छोटे बंदरगाह हैं वो और मध्यम श्रेणी के जो बंदरगाह हैं वो राज्य सरकार मेंटेनेंस करती है। इस प्रकार से सूची से भी क्वेश्चन एग्जाम में हमें देखने को मिल जाते हैं, ठीक है, ये सभी एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है। कांडला, न्हावा शेवा, पारादीप, तूतीकोरिन। कांडला भैया गुजरात में है, हमें पता है, ठीक है, गुजरात कहाँ दिख रहा है, तो पहले का चार हो जाएगा, ठीक है। न्हावा शेवा आपको पता है, मैंने बताया कि मुंबई के लोड को कम करने के लिए। इसके अलावा न्हावा शेवा में एक और याद रख लेना कि सबसे आधुनिक जो पोर्ट है वो न्हावा शेवा ही है, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट के नाम से जानते हैं। मुंबई पोर्ट के ट्रैफिक को कम करने के लिए, उसके लोड को कम करने के लिए इसको डेवलप किया गया था। मुंबई महाराष्ट्र में ही हमें देखने को मिलता है, महाराष्ट्र में, ठीक है। तो इसका हो जाएगा एक, ठीक है। पारादीप भैया उड़ीसा में है, है ना, लोहे का निर्यात जापान वगैरह को किया जाता है इससे। तूतीकोरिन ये मैंने आपको बताया, चिदम्बरम पोर्ट के नाम से भी इसको हम आ, जानते हैं, काफी महत्वपूर्ण है, गहराई इसकी कम है, तो ये तमिलनाडु में हमें देखने को मिलता है। तो चार तीन दो और एक है ना, चार तीन दो एक, ठीक है, नहीं यहाँ पर कुछ गड़बड़ होगा, चार एक दो तीन है, चार एक सॉरी चार एक दो तीन है ना, चार एक, बी सी आंसर इसका सही हो जाएगा, ठीक है, इसका सी आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। कांडला गुजरात, न्हावा शेवा महाराष्ट्र, पारादीप उड़ीसा और तूतीकोरिन तमिलनाडु, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, अच्छे से याद हो गया होगा। दो तीन बार प्रैक्टिस करेंगे, कोई बहुत ज्यादा नहीं, सिर्फ तेरह तेरह पोर्ट और उसके कुछ लगभग बीस पच्चीस फैक्ट निकल के आएंगे, तो वही आपको याद करना है, बाकी बहुत ज्यादा कुछ याद करने की आवश्यकता नहीं है। कौन सा बंदरगाह जुआरी नदी की एस्चुरी पर स्थित है, ठीक है, अच्छा अच्छा क्वेश्चन है, बार बार रिपीट होता है, तो आपको पता है गोवा में जुआरी और मांडवी दो नदियां बहती हैं, इसमें से जुआरी नदी का जो एस्चुरी वाला पार्ट है उसके मुहाने पर, मतलब जहां पर नदी समुद्र से मिल रही है वहां पर ही आपको देखने को मिलता है। तो कहाँ देखने को मिलता है, कौन सा है पोर्ट है, सॉरी मारमा गांव है ना, मारमा गांव आपको गोवा में देखने को मिलता है एस्चुरी नदी के किनारे। कांडला बंदरगाह कहाँ है भैया, तो कांडला बंदरगाह कौन सी खाड़ी में है, तो कच्छ की खाड़ी में है, कंफ्यूज मत होना, खंबात की खाड़ी मत लगाना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा तट कोच्चि बंदरगाह से संबंधित है। तट वगैरह भी आपने पढ़े होंगे, है ना, कौन कौन से तट होते हैं। तो जो केरल वाला रीजन है उसको हम मालाबार कोस्ट बोलते हैं ना, आपने पढ़ा होगा केनरा, कोंकण, कोरोमंडल, उत्तरी सरकार वगैरह जो ये कोस्ट होते हैं, ये अपने ज्योग्राफी में पढ़े होंगे। जब आप फिजिकल डिवीजन पढ़ते हैं, कोस्ट वगैरह पढ़ते हैं, भारत के तटीय मैदान पढ़ते हैं, तो उस समय पढ़ते हैं। तो जो मालाबार कोस्ट है वो केरल वाले कोस्ट को मालाबार कोस्ट बोलते हैं। यहाँ पर ही कोची, कोचीन बंदरगाह मैंने आपको बताया था कि बेम्बनाड लेक जो है वहां पर आपको देखने को मिलता है, है ना। अगला ये निम्न में से कौन सा एक भारत का प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है, ऐसे क्वेश्चन भी आया था। तो प्राकृतिक में चेन्नई और न्हावा शेवा दो मैंने आपको बताए थे। तो जो है सॉरी कृत्रिम में मैंने आपको बताए थे, ठीक है। तो प्राकृतिक कौन सा नहीं है, तो इसमें जो मुंबई तो भैया प्राकृतिक है, है ना, पारादीप, पारादीप भी प्राकृतिक है, कांडला भी प्राकृतिक, चेन्नई कैसा है, कृत्रिम, सबसे पुराना पोर्ट भी है, है ना, ये कृत्रिम है। न्हावा शेवा और इन दोनों के नाम याद रखना कृत्रिम में, तो जो प्राकृतिक है वो चेन्नई नहीं है, ये कृत्रिम बंदरगाह है, आपको याद रखना है। भारत का सबसे बड़ा भैया तो मुंबई सबसे बड़ा बंदरगाह है और काफी ज्यादा ट्रैफिक व्यस्त भी रहता है ये, ठीक है, तो याद रखना सबसे बड़ा बंदरगाह है ये देखने को मिलता है, ठीक है। तो जितने भी प्रमुख बंदरगाह थे मैंने आपको डिस्कस करा दिए हैं। ऐसे क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं, ऐसा तो नहीं हमेशा क्वेश्चन आता ही है, पर जो आते हैं वो इसी प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, कोई भी क्वेश्चन आपका इससे बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। तो एक बार ध्यान से सारी चीजें आप नोट डाउन कर लीजिए। तो फिलहाल आज के लेक्चर में इतना ही। आई थिंक आपको वीडियो लेक्चर पसंद आया, और भी कुछ ऐसे स्टैटिक टाइप के टॉपिक आप मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा अगली बार आपको वो टॉपिक पढ़ा दूं, ठीक है। तो फिलहाल आज के वीडियो लेक्चर में इतना ही। वीडियो पसंद आता है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, इसके अलावा अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। मिलेंगे अगले बेहतर लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।